हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में दिखाएँगे छोटे छोटे कप में, कॉफ़ी मग में, चाय के कप में, छोटे पॉट में कैसे प्लांट लगे हुए हैं। बहुत खूबसूरत लग रहा है, चल भी रहा है अच्छे से। देखिए बिना होल में कहीं इसमें प्लांट लगे हुए हैं, जेड प्लांट, और बहुत अच्छा से चल रहा है। चलिए दिखाती हूँ कौन कौन से मैं प्लांट लगाई हूँ। ऐसे बीस से भी ज़्यादा प्लांट मैं छोटे पॉट में लगाई हूँ और बहुत अच्छे से चल रहे हैं। देखिए स्पाइडर प्लांट इसमें लगे हुए हैं। जितने सारे प्लांट दिखाऊँगी सब परमानेंट और हार्डी प्लांट है। इसका कटिंग कभी भी लगा सकते हैं। इन प्लांट्स की कटिंग ये बेबी प्लांट से मैं तैयार की हूँ और इसमें भी प्लांट बेबी प्लांट बन रहे हैं। देखिए नीचे होल कर दिया है कॉफ़ी मग में और स्पाइडर प्लांट का रनर्स लगा दिया था और इसमें भी ये रनर्स बनने लगे हैं। छोटे से प्लांट्स इतने सारे बढ़ गए और इसमें वंडिंग जो लगाए हैं ग्रीन लीव्स वाले, देखिए छोटा सा कटिंग लगाई थी, देखिए कितने ब्रांच हो गए हैं और कितना खूबसूरत लग रहा है। कहीं भी उठाकर इस कप को, मग को रख देंगे, खिड़की पर, स्टडी टेबल पर, ड्राइंग टेबल पर अच्छा लगता है। और ये आउटडोर इंडोर सब चलने वाले प्लांट है। इतने छोटे छोटे कप में और पॉट में, चाय के कप में लगाते हैं जो प्लांट, हार्डी रूट वाले नहीं, बारीक रूट्स वाले प्लांट लगा सकते हैं और इस तरह अपने Garden को खूबसूरत बना सकते हैं। देखिए इसमें पर्पल कलर के वंडिंग जे लगाए हूँ और ये वाला कप में देखिए ये भी एक एलोवेरा का ही एक वैरायटी है, इसमें भी छोटा सा बेबी प्लांट लगा दी हूँ और इसमें होल बना दिया। इस तरह का मेरे घर में तीन चार कप टूट गए हैं। जब टूट जाते हैं, किसी का हैंडल टूट जाता है तो उसमें होल बनाकर मैं प्लांट लगा देती हूँ। और देखिए ये वाला कप जेड प्लांट कितना बड़ा हो गया है। और ये वाला कप देखिए, इसमें मैंने होल नहीं बनाया, बिना होल के भी प्लांट लगा सकते हैं। एक क्रैक हो गया था साइड से तो मैं होल नहीं बनाई थी, टूट जाएँगे। देखिए नीचे होल नहीं है, होल नहीं जिसमें कर सकते हैं तो उसको नीचे आप पत्थर के टुकड़े रख दीजिए, ईंट के टुकड़े, उसके बाद सॉइल भरकर आप प्लांट लगा सकते हैं। और छोटे छोटे कप में हम लोग जो प्लांट लगाते हैं उसके लिए चालीस परसेंट Garden सॉइल लीजिए, तीस परसेंट कोकोपीट और बीस परसेंट कोई भी खाद ले सकते हैं। और सेंट ज़रूर मिलाइए, दस परसेंट बालू मिला लीजिए। छोटे छोटे कप में मग में लगाने के लिए सॉइल ऐसे बनाएँगे तो अच्छे से प्लांट चलेंगे। देखिए इस सब में जेड प्लांट लगे हुए हैं और कितना अच्छा से चल रहा है। ये सब हार्डी प्लांट है, आउटडोर इंडोर कहीं भी उठा के रख देंगे। इंडोर रखते होंगे तो उसको उठाकर हफ्ते में एक बार बाहर रख देंगे ताकि धूप लग जाए। देखिए छोटा सा चाय की कप है, इसमें होल बनाकर, होल नहीं बनाया है सॉरी, इसमें बिना होल का ही प्लांट लगा दिए और इसमें होल बनाए। देखिए जिसका हैंडल टूट जाता है, ये बेबी रबर प्लांट इसको बोलते हैं, कटिंग से तैयार की हूँ। मेरे पास ये प्लांट नहीं थे, देखिए मैं छोटा सा कटिंग लाई थी और कितने बड़े हो गए हैं और कितना अच्छा से चल रहा है। सबको एक घंटा का सुबह का धूप मिल जाता है। ज़्यादा धूप में इस प्लांट को नहीं रखती हूँ, इंडोर में भी अच्छे से चल जाते हैं, लेकिन हवा पानी भी लगना चाहिए। इसमें देखिए मैंने छोटा सा एक करसोला का प्लांट लगाई हूँ और इसमें मदर इन थाउजेंड का छोटा सा बेबी प्लांट लगा दिया था और देखिए कितना बड़ा हो गया है और बहुत खूबसूरत लगता है। एक प्लांट से ढेर सारे बन जाते हैं। जेड प्लांट तो मेरे पास इतने हो जाते हैं कि मैं छोटा छोटा कप में, मग में, पॉट में, देखिए बोतल्स का ये डीवाई बनाई थी, नीचे भी बोतल का ऊपर का कटिंग लगाई हूँ और ऊपर और इसमें जेड प्लांट लगा दिया और कितना हेवी हो गया, भारी हो गया है। छोटा छोटा कटिंग लगा दिया था और बहुत अच्छे से ग्रो हो रहा है। ये सब तो धूप में रखा हुआ है। जो ज़्यादा धूप वाले प्लांट होते हैं उसको मैं धूप में रख देती हूँ, जो कम धूप वाले हैं उसको उठाकर छोटे छोटे पॉट है उसको शेडी एरिया में रख देती हूँ। सब में मैं कटिंग लगाई हुई ट्रेंगल है, जेड प्लांट। और देखिए छोटा सा ये पानी का बोतल था, उसका एक ढक्कन है। जार जो होता है बड़े वाला पानी पीने का, उसमें होल बनाकर मैं ट्रेंगल हार लगा दी हूँ। छोटा सा कटिंग लगाया था, देखिए कितने बड़े हो गए। सेंसेवेरिया है, देखिए छोटा सा डब्बा में होल करके इसको लगा दी हूँ, ये भी अच्छे से चल रहे हैं। कोई भी पॉट में आप प्लांट लगाइए तो उसको होल करना ज़रूरी होता है। अगर होल नहीं करेंगे तो उसमें अपनी नीचे ईंट के टुकड़े पत्थर रखकर तब सॉइल भरिए और प्लांट लगाइए। और जितने सारे प्लांट्स मैं दिखा रही हूँ सब इंडोर आउटडोर चल जाते हैं अच्छे से। और देखिए छोटा सा डब्बा में रियो है, रियो बोट लिली लिली है ये। और इधर सिंघोनियम है, देखिए सब छोटे छोटे प्लास्टिक के पॉट में लगे हुए हैं, बहुत अच्छे से चल रहे हैं। ये सबको एक घंटा का सुबह का सनलाइट मिल जाता है। अगर सनलाइट में भी नहीं रखेंगे तो इंडोर भी ये अच्छे से प्लांट चल जाते हैं। और छोटा सा ये डब्बा में देखिए साइकस प्लांट का ये बेबी प्लांट लगाई हूँ और कितने बड़े हो गए हैं। अभी इसमें अच्छे से चल जाएंगे। जब बहुत बड़ा हो जाएगा तब मैं इसको अलग बड़े पॉट में रिपोर्ट कर दूँगा। और दही का एक कप है, देखिए हमारे घर में कप जो दही आता है उसको भी मैं फेंकती नहीं, इसमें कलर करके देखिए इसमें स्पाइडर प्लांट लगाई हूँ। इसमें एक छोटा सा बीज डाल दिया था सीड्स एस्पेरागस का, देखिए इसमें ग्रो हो गए हैं। एस्पेरागस में जब सीड बनता है उसको मैं फेंकती नहीं, इकट्ठा करके रख देती हूँ। देखिए बिना होल का इसमें लोटा है स्टील का, इसमें मैं डेविल प्लांट लगाई हूँ और ये भी अच्छे से चल रहे हैं। इसमें होल करने का बहुत कोशिश की हूँ लेकिन होल नहीं हो पाया। तो इसमें मैंने ईंट के टुकड़े नीचे रख कर डेविल प्लांट का दो तरह का डेविल प्लांट का कटिंग में लगाई हूँ, दोनों अच्छे से चल रहे हैं। थोड़ा शेडी एरिया पड़ गया है इसीलिए ग्रो अच्छे से नहीं हो रहे हैं, लेकिन इसको मैं धूप में उठा के रख दी हूँ। और देखिए ये मग है, पानी डालने के लिए मैं छोटा सा मग गार्डन में ख़रीद के लाई थी, लेकिन हैंडल टूट गया। इसमें स्वीट पटेटो लगाई हूँ।
और ये बेबी सनरोज है, ये ब्रिकेट हो लिप्स वाले होते हैं, वो वाला है। छोटा सा मैं लाई थी दस रुपये में, आप लोग के साथ शेयर भी किया हुआ था। देखिए एक प्लांट से कितने सारे प्लांट बन गए हैं, छोटा छोटा कटिंग लगाकर ढेरों सारे बन गए। और छोटा सा पॉट में देखिए जीजी प्लांट भी अच्छे से चल रहे हैं। और इधर है एग्लोनीमा, ये भी छोटे पॉट में अच्छे अच्छे चल जाते हैं। एक कप में लगा हुआ है और एक पॉट में लगा हुआ है। एक प्लांट से दो प्लांट मैं बनाई हूँ। जब रिपोर्ट किया तो दोनों में एक एक करके लगा दी हूँ। देखिए इसमें ज़्यादा पानी नहीं लगता है, पानी चेक करके दिया करिए। छोटे पॉट में जब हम प्लांट लगाते हैं तो पानी हमेशा चेक करके, क्योंकि छोटा पॉट में पानी जल्दी सूख जाता है। और इसमें ड्रेसेनिया का एक देखिए छोटा सा बेबी प्लांट में लगाई हूँ। ड्रेसेनिया प्लांट बहुत बड़ा हो जाता है, जब बड़ा हो जाएगा तब रिपोर्ट करूँगी। अभी तो काफ़ी दिन इसमें चल जाएंगे। छोटा सा कटिंग लगा दी थी। और ये भी एक सेंसेवेरिया का ही एक वैरायटी है, ये भी छोटा सा प्लास्टिक का ये डब्बा है, उसमें मैंने लगा दिया है। ये भी बेबी प्लांट नीचे से साइड से बन रहे हैं, अच्छे से चल रहे हैं। देखिए इधर सिंगोनियम के दूसरे वैरायटी वाला छोटा सा पॉट में लगा हुआ है। देखिए इसका लिप्स कितना खूबसूरत लग रहा है, इस तरह का ग्रीन ग्रीन, ये भी अच्छे से चल रहे हैं। बड़े बड़े जो पॉट है उसमें इसको रख दी हूँ। छोटे छोटे पॉट जो हो उसको इधर उधर रखने से अच्छा है पॉट में ही रख दीजिए। देखिए इसमें सॉन्ग ऑफ इंडिया का कटिंग में लगाकर कप में रख दी हूँ। नीचे से मॉइस्चर मिल रहा है इसको, जल्दी पानी नहीं सूखता है, इसलिए छोटा छोटा कप हो मग हो उसको आप इस तरह भी बड़े बड़े गमले में रख सकते हैं, छाया ऊपर से मिलता रहेगा। और देखिए यहाँ भी एक स्पाइडर प्लांट का बेबी प्लांट बन रहे हैं। देखिए रनर्स इसमें मैं डाल दी हूँ और इसका मदर प्लांट यहाँ रखा हुआ है, इससे इसको खाना मिल रहा है। और धीरे धीरे ये बड़ा हो जाएगा तो ऊपर से कटिंग करके हटा दूँगी। और ये वाला आप वीडियो देखे ही होंगे, यहाँ छोटे छोटे कुल्हड़ में जेट प्लांट लगे हुए हैं, सब अच्छे से चल रहे हैं। इधर कैक्टस लगा हुआ है, देखिए कैक्टस ये नारियल के खोल में लगे हुए हैं, भी अच्छे से चल रहे हैं। फुल सनलाइट में रखा हुआ है क्योंकि फुल सनलाइट में कैक्टस अच्छे से चल जाते हैं, पानी की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ता है। और देखिए छोटा सा ये मटकी में ट्रेंगल हार्ड है, ये छोटा सा कटिंग लगा दिया और देखिए कितना ज़्यादा ये ग्रो हो गया है, भर गया है पूरा। छोटा छोटा इस तरह का घर में पॉट निकलते रहते हैं, मटकी होते हैं, उस सब में प्लांट लगाइए और अपने Garden को सजाइए। wastematrelill होता है, कप मग छोटे पॉट सब में प्लांट लगाकर अपने Garden को सजाइए। कहीं भी उठा कर ये रख सकते हैं, इसको रखने का भी झमेला नहीं है। ये सब हार्डी प्लांट है, कोई भी मौसम में इसका कटिंग लग जाता है। इधर भी स्वीट पोटैटो, स्पाइडर प्लांट सब लगे हुए छोटे छोटे मटके में और कितने अच्छे से चल रहे हैं। देखिए इसको लगाने का ज़्यादा दिक्कत भी नहीं होता है, ना ज़्यादा केयर की ज़रूरत पड़ता है। अगर छोटे पॉट में हम प्लांट लगाते हैं, ना ज़्यादा केयर की ज़रूरत पड़ता है, ना ज़्यादा पानी की। लेकिन अभी गर्मी है, रोज़ पानी इसमें मैं डालती हूँ। छोटे छोटे पॉट में मिट्टी सूख जाते हैं, रोज़ पानी डाला करिए। नहीं सब प्लांट को ज़्यादा केयर की ज़रूरत पड़ता है, ना ज़्यादा खाद की ज़रूरत पड़ता है, लेकिन बहुत अच्छे से ग्रो होते हैं। ये वाला डी वाई आप लोग के साथ शेयर भी किया हुआ था ये सब बोतल में। देखिए प्लांट सब कितने अच्छे से अब ग्रो हो गए हैं। ये सब कटिंग से तैयार किया हुआ है डेविल प्लांट और इसमें एस्पेरागस सब ग्रो पकड़ लिए हैं अच्छे से। इस तरह आप लोग भी छोटे कप हो, मग हो, घर में जितने सारे WastematerialLinkले सब में प्लांट लगा लीजिए। कैसा लगा वीडियो अच्छा लगे लाइक करिए फ्रेंड्स।